हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आप सभी का बहुत ही ज़्यादा डिमांड रहा कि सर बुक से chemistry का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहा था chemistry के ऊपर, इसलिए मैं chemistry के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। इसलिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। अगर दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को दबा लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। दोस्तों मैं यहाँ पर बता देता हूँ, मैं यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। हम लोग यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग जब थर्टी क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त हो जाएगा, उसके बाद हम लोग आगे थर्टी वन से स्टार्ट करेंगे और फिर हम लोग आगे बढ़ जाएँगे, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं और एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि किस धातु का संक्षारण अधिक खतरनाक है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा लोहा जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद उपचयन अभिक्रिया में होता है। तो दोस्तों उपचयन अभिक्रिया में मैंने बताया था ऑक्सीजन का योग होता है और अपचयन अभिक्रिया में क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी होती है, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगला है कि एस पी डी संकेत द्वारा क्वांटम संख्या एन बराबर तीन और एल बराबर वन वाला कक्षक होगा। तो दोस्तों मैं कह दूं एन बराबर जितनी संख्या होती है वही आप लोगों का कक्षक होता है, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ फिर से, देखिए इसका इस प्रकार का क्वेश्चन आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे ए टू जेड मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों देखिए एल बराबर अगर आप लोगों का जीरो रहे ना तो आप लोगों का एस कक्षक होगा, ठीक है। अगर एल इक्वल टू आप लोगों का वन रहे तो आप लोगों का पी कक्षक होगा। और अब मैं बता दूं एल बराबर अगर आप लोगों का दो रहे तो आप लोगों का ये डी कक्षक होगा। तो यहाँ पर एल इक्वल टू वन दिया है तो आप लोगों का ये कौन सा कक्षक होगा, ये आप लोगों का पी कक्षक होगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों पी कक्षक होगा तो यहाँ पर आप लोग का मैंने बताया एन बराबर जितनी संख्या होगा वो लिख देना है। और दोस्तों एल बराबर मैंने ट्रिक जो बताया उसको आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पर एल बराबर वन है तो यहाँ पर थ्री पी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं, आगे आप लोग का है। दोस्तों आप लोगों का अगला सवाल है कि पी बटे टी इक्वल टू स्थिरांक है, ठीक है। तो आप लोगों का ये गोल-लुसेक के नियम पर आधारित क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं कह दूं कि गोल-लुसेक का नियम क्या होता है आपको समझना जरूरी है, ठीक है। तो देखिए गोल-लुसेक का नियम के अनुसार स्थिर आयतन पर किसी गैस का दाब उसके परम ताप के समानुपाती होती है, ठीक है। आने की बात को समझ लीजिए, यहाँ पर कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है जो कि मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो देखिए समझ लीजिएगा और ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है पी समानुपाती टी, यानी कि पी यानी कि ता, पी यानी कि दाब और टी यानी कि ताप, ठीक है, परम ताप, ओके। और मैं बता दूं कि परम ताप का मतलब क्या होती है, न्यूनतम संभव ताप, ठीक है, इसका मतलब होता है। अब बात को समझिए, पी समानुपाती टी यहाँ पर दिया गया है, जब इसे आगे सॉल्व करोगे तो आपका आएगा पी कांस्टेंट टी, ठीक है, यानी कि P is equal to K गुणा टी, ठीक है। आप देखिए जब K बराबर आप निकालने जाओगे तो आप लोगों का ये भागा में आ जाएगा P upon T आ जाएगा, तो ही यहाँ पर दिया गया है, यानी कि जो क्वेश्चन है इसका आंसर होगा गोलू का नियम। अगला जो क्वेश्चन है क्या है कि बी आर ए फाइव की आकृति क्या होती है, तो इसका राइट आंसर होगा वर्ग पिरामिड, ठीक है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आगे आप लोगों का है कि एथेनॉल का एक गुण लिखे, तो दोस्तों इथेनॉल का जो गुण होती है एक मीठी गंध होती है, ठीक है। इसमें क्या होती है, इसमें एक मीठी गंध होती है, और भी गुण है, ठीक है, यहाँ पर मैंने एक लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है कि प्रतिस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण दीजिए, तो देखिए इसका उदाहरण हो जाएगा C H four plus C L two arrow C H three C L plus H C L, C C H four यानी कि मेथेन और सी एल टू यानी कि क्लोरीन के साथ जब अभिक्रिया करा तो उत्पाद गर्भ में हमारा ये बना। देखिए प्रतिस्थापन अभिक्रिया यहाँ पर कहा जा रहा है उसका जो तत्व होगा उसे विस्थापित कर देगा, तो वहीं यहाँ पर हो रहा है काम, ठीक है। एथेनॉल का I U P A C नाम क्या है, तो इसका राइट आंसर होगा C two H five O H, इसका राइट आंसर होगा क्या होगा C two H five O H, इसका राइट आंसर होगा। और मैं आप लोगों का I U P S C नामाकरण का एक ट्रिक बताने वाला हूँ आगे, तो आपको और भी अच्छे से क्लियर होता जाएगा, ठीक है, आपको याद करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए कि हाइड्रोजन का संकेत क्या है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा एच, इसका हाइड्रोजन का संकेत होता है। दोस्तों आगे आप लोगों का है कि कार्बन की परमाणु संख्या कितनी होती है, तो दोस्तों कार्बन की परमाणु संख्या आठ नहीं होता है बल्कि छः होता है, ठीक है, ये यहाँ पर गलत किया गया है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों कार्बन की परमाणु संख्या कितनी होती है, छः होती है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का है कि पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है, तो इसका राइट आंसर होगा प्लाज्मा, ठीक है। क्या होगा, देखिए आप लोग पदार्थ की तीन अवस्था पढ़े होंगे, ठोस, द्रव और गैस, तो चौथी अवस्था भी पढ़े लीजिए क्या होती है, प्लाज्मा, ओके। उसके बाद देखिए जो पदार्थ अम्ल तथा क्षार दोनों के रूप में कार्य करता है वो क्या है, वो आप लोगों का क्या है, उभयधर्मी ऑक्साइड, ठीक है। आप लोगों का अम्ल के और क्षार दोनों के ऊपर कार्य करेगा वो आप लोगों का उभयधर्मी होगा, ठीक है, आप लोग याद रखेंगे। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आइए आप लोग का है कि इलेक्ट्रोलाइट्स है, तो इसका राइट आंसर होगा अम्ल भी है, क्षार भी है और लवण भी, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग का है कि मेथेनॉल का आणविक सूत्र क्या है, तो इसका राइट आंसर होगा C sorry H C H O, इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद आप लोग है कि हाइड्रोजन एवं कार्बन से बने यौगिक को क्या कहते हैं, तो उसे आप लोग का हाइड्रोकार्बन कहा जाता है। आप लोग आगे आप लोग का है कि हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के क्या है, तो हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के अपरूप है, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोगों का है कि श्रृंखलन का गुण किसमें पाया जाता है, तो श्रृंखलन का गुण आप लोगों का कार्बन में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का एक एल्केन श्रेणी का प्रथम सदस्य क्या है, तो दोस्तों अगर आप लोग देखेंगे एल्केन का प्रथम सदस्य मैथन होता है, ठीक है। हम लोग आगे देखते हैं, आगे आप लोगों को मिलेगा कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का उदाहरण दीजिए, तो इसका राइट आंसर होगा सी टू एच फोर। आप बताओ कि सी टू एच फोर इसका नाम क्या है, फटाफट कमेंट कीजिए।
दोस्तों आगे आप लोगों का है कि एल्केन का सामान्य सूत्र क्या है। तो दोस्तों एल्केन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus two और एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या है? तो एल्कीन के सामान्य सूत्र होता है C N H two N. और आगे आप लोगों का है, आगे आप लोगों का क्या है आप लोग देख सकते हो, एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या है? तो एल्काइन के सामान्य सूत्र होता है C N H two N minus two. इसे कैसे याद रखेंगे तो आप लोग बात को समझ लीजिए। आप देखिए क्या बोलेंगे, लिया नहीं लिया लिया, तो क्या लिया, दो यहाँ पर देखिए लिया और यहाँ पर देखिए नहीं लिया, यहाँ पर कुछ है कुछ भी नहीं है, तो ये आप लोगों का लिया, ठीक है, बात को समझ लीजिए, लिया नहीं लिया और यहाँ पर भी होगा लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी नहीं है, नहीं लिया है, और देखिए और एल्काइन में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए लिया है, ठीक, बात को समझ गए। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे के क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों आगे आप लोगों का है क्या है दोस्तों, देख सकते हो कि अधिक समय तक दूध रखने पर खट्टा हो जाता है, ये किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो दोस्तों ये आप लोगों का अपघटन अभिक्रिया है। कौन सा अभिक्रिया है? अपघटन अभिक्रिया है। उसके बाद आप लोगों का है कि अधिक लवण वातावरण से जल अवशोषित करते हैं, ये गुणधर्म कहलाता है। तो ये आप लोगों का प्रस्वेदन इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद आप लोग देखिए क्या है कि प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है, जिसका राइट आंसर होगा मीथेन, ठीक है। उसके बाद आप लोग का है कि हीलियम कैसा तत्व है, तो दोस्तों हीलियम जो है अक्रिय तत्व है। दोस्तों उसके बाद है कि एक अधातु का उदाहरण दे जो अत्यंत कठोर होता है। तो दोस्तों ये जो हीरा है ये देखिए अधातु है और ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कठोर होता है। उसके बाद आप लोगों का है कि ये सबसे अधिक तन्य धातु का नाम बताइए। तो सबसे अधिक तन्य अगर कहा जाए तो सोना इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना है। उसके बाद है कि केनाल किरण किसका किरण पुंज है, तो इसका राइट आंसर होगा प्रोटॉन, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर टॉप थर्टी क्वेश्चन आज आपको बता दिया, ठीक। इसी तरीके से हम लोग अगले वीडियो में थर्टी वन से स्टार्ट करेंगे और दोस्तों जितना हो सकेगा हम लोग क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करेंगे। दोस्तों इस बुक में क्वेश्चन का भंडार है, ठीक है। और दोस्तों आप लोगों का बहुत ही जल्द और एक खुशखबरी आने वाला है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।